Hello everyone, myself Samriddhi Sharma. तो मैं आज फिर आ चुकी हूँ आपके सामने साइंस का एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर, जिसका नाम है डिजीज़। तो आज हम डिजीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि डिजीज़ क्या होती हैं और कौन-कौन सी डिजीज़ होती हैं। तो इसके दो पार्ट्स होंगे। आज के पार्ट में हम Non communicable Diseases पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। तो पहले हम पढ़ लेते हैं कि डिजीज़ क्या होते हैं। What is disease? Disease मतलब डिजीज़ दो वर्ड से बना हुआ है, डिस प्लस ईज। डिस ईज, हम जब हमारा ईज जो ना ख़त्म हो जाए, जब हमारा ईज ख़त्म हो जाए तो तब हमें क्या हो जाता है, डिस ईज। ओके, तो ह्यूमन डिजीज़ जो होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। पहला होता है कंजेंटियल डिजीज़ और एक्वायर्ड डिजीज़। जो हमारे कंजेंटियल डिजीज़ होते हैं ये बाय बर्थ होते हैं, और एक्वायर्ड डिजीज़ जो होते हैं वो हमें बर्थ के बाद मिलते हैं। ओके, एक्वायर्ड डिजीज़ दो टू टाइप्स के होते हैं। First of all Non communicable Diseases और second is communicable diseases. Now आज के पार्ट में हम Non communicable Diseases पढ़ेंगे। तो चलो Non communicable Disease स्टार्ट करते हैं। जो Non communicable Diseases होते हैं ना, वो मोस्टली जो है हमारी इम्प्रॉपर लाइफस्टाइल की वजह से होते हैं, या फिर हमारी इम्प्रॉपर ईटिंग हैबिट्स की वजह से हो जाते हैं, म्यूटेशन की वजह से होते हैं, हेरिडिटी से भी होते हैं Non communicable Diseases, और कुछ इन्वायरमेंटल चेंजेस से भी होते हैं। ठीक है, तो Non communicable Diseases को हम जो है नॉन इन्फेक्शियस और नॉन कंटेगियस डिजीज़ भी कहते हैं। It means कि ये फैलते नहीं। Non communicable Disease का मतलब ही ये होता है कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक ये नहीं जाते हैं, कम्युनिकेट नहीं होते हैं। ओके, तो these are not seasonal. ये डिजीज़ जो होते हैं सीजनल नहीं होते हैं, ये कभी भी आ सकते हैं, किसी सीज़न से नहीं आएँगे। जैसे सर्दियाँ आने पर हमें कोल्ड हो जाता है, वैसे ये नहीं होता है, ये किसी भी सीज़न में आ सकते हैं। ओके, तो अब है हमारा डाई डायबिटीज़ और जो कैंसर होता है, डायबिटीज़ और कैंसर ये हेरिडिटरी भी हो जा सकता है, मतलब बाय जीन्स भी जो है ये आ सकता है। ठीक है, और इनका जो long lasting, long lasting health effect होता है, जो हमारी हेल्थ पे जो Non communicable Disease का अफेक्ट होता है, ये बहुत देर तक होता है, लॉन्ग लास्टिंग, इवन की डेथ भी कर सकता है कभी-कभी।
तो Non communicable Diseases जो होती हैं वो ऑल ओवर द वर्ल्ड अगर सेवन हंड्रेड परसेंट डेथ्स हो रही हैं तो हंड्रेड परसेंट में से seventy percent deaths seventy percent death जो है सिर्फ Non communicable Diseases से होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि Non communicable Diseases से कितनी परसेंट डेथ रेट होती है। सेवेंटी परसेंट डेथ्स जो होती हैं all over the world, India में नहीं पूरे वर्ल्ड में सेवेंटी परसेंट डेथ जो होती है Non communicable Diseases से होती है। ओके, तो इसका कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं होता, कोई भी इसका स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं होता Non communicable Disease का। और जो मेडिसिन्स होती हैं वो सिर्फ उनको प्रिवेंट कर सकती हैं, रोक सकती हैं, ख़त्म नहीं कर सकती हैं, कोई ट्रीट नहीं कर सकती उनको, ठीक है। और कुछ तो ऐसी होती हैं जिनको हम क्योर भी नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक भी नहीं कर सकते हैं, कुछ ऐसी डिजीज़ भी होती हैं ये। इनको हम क्रोनिक डिजीज़ भी कहते हैं। क्रोनिक का मतलब होता है कि लॉन्ग पीरियड तक, बहुत पीरियड तक, और ये डेथ भी कॉज कर सकती है। एक्यूट डिजीज़ जो होती हैं वो शॉर्ट पीरियड तक होती हैं, लेकिन वो डेथ कॉज नहीं कर सकती। लेकिन क्रोनिक डिजीज़ लॉन्गर पीरियड तक होती है और ये डेथ भी कॉज कर सकती है। ये जो होती हैं ये न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी से भी कॉज होती हैं, हार्मोनल डेफिशिएंसी से भी कॉज होती हैं और एबनॉर्मल प्रोलिफरेशन ऑफ सेल्स से भी कॉज होती है। एबनॉर्मल प्रोलिफरेशन ऑफ सेल्स ये होती है कि एबनॉर्मल जब सेल्स डिवाइड करना स्टार्ट कर जाते हैं, जब सेल नंबर एबनॉर्मल इंक्रीज करना स्टार्ट कर जाता है, तब भी Non communicable Disease होती है। इनका कोई डायग्नोस्टिक टेस्ट नहीं होता है, मतलब कि इनके, इनका पता लगाने के लिए कोई भी टेस्ट नहीं होता है। प्रोलॉन्ग्ड ट्रीटमेंट, अगर ट्रीटमेंट हो भी तो बहुत लंबा ट्रीटमेंट चलता है, लाइफ टाइम के लिए भी ट्रीटमेंट हो सकता है, ठीक है। और इसमें कुछ स्पेशल सर्जिकल ट्रीटमेंट्स चाहिए होते हैं, स्पेशल सर्जिकल ट्रीटमेंट्स। अब Non communicable Disease की कुछ एग्जांपल्स हैं, जैसे कि कैंसर, डायबिटीज़, अल्जीमर डिजीज़ और क्वाशियरकर, क्वाशियरकर, ओके। अब Non communicable, communicable Diseases जो होती हैं कितनी तरह की होती हैं? Non communicable Diseases हमारी जो होती हैं वो पांच तरह की होती हैं, पांच तरह की। पहले जो होती है वो होती है डेफिशिएंसी डिजीज़। पहली होती है डेफिशिएंसी डिजीज़, मतलब किसी की कमी से अगर कोई डिजीज़ हो जाए वो हो जाएगी डेफिशिएंसी डिजीज़। दूसरी होती है एलर्जिक डिजीज़, कोई एलर्जी है वो भी Non communicable के बीच में आएगी। तीसरी होती है कैंसर, कैंसर ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और चौथा है हमारा जेनेटिक डिजीज़, जेनेटिक भी होती हैं कुछ, ठीक है। और पांचवा है हमारा डीजनरेटिव डिजीज़, डीजनरेटिव डिजीज़। तो चलो आगे पढ़ते हैं।
आगे है हमारी पहली डिजीज़ कैंसर। पहली डिजीज़ है हमारी कैंसर। अब कैंसर होता कैसे है? कैंसर जो होता है वो इरेगुलर ग्रोथ ऑफ सेल्स और टिश्यू जब हो जाता है तब हम हमें कैंसर हो जाता है और उसी को ट्यूमर भी कहते हैं, ठीक है। जब हमारे सेल्स की और या टिश्यू की इरेगुलर ग्रोथ हो जाती है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो जाती है, तब हम उसे कहेंगे कि हमें ट्यूमर या कैंसर हो गया। हमें नहीं, मतलब किसी को होता है जब, ओके। तो कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए रेडॉन गैस यूज़ की जाती है, रेडॉन गैस। और रेडॉन गैस जो है हमें अर्थक्वेक से अर्थक्वेक से मिलती है। किससे मिलती है? अर्थक्वेक से, ठीक है। तो ये कैंसर को ट्रीट करने के लिए थ्री वेज होते हैं, थ्री वेज। पहली कीमोथेरेपी। फर्स्ट, जब कैंसर फर्स्ट स्टेज में होता है ना, उसको ड्रग्स के साथ ट्रीट किया जाता है और उस ट्रीटमेंट को हम कहते हैं कीमोथेरेपी। और कौन कौन से ड्रग्स होते हैं? सिस सिसप्लास्टिन और टैक्सोल ड्रग्स जो होते हैं, दो ड्रग्स वो जो होते हैं कीमोथेरेपी में यूज़ किए जाते हैं, सिसप्लास्टिन और टैक्सोल। ये आप याद रख लो। सिसप्लास्टिन, रुको मैं खुद बता देती हूँ, सिसप्लास्टिन ये है हमारा सिसप्लास्टिन, और दूसरा होता है टैक्सोल। ये दो ड्रग्स जो होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं फर्स्ट स्टेज में जब कैंसर होता है तब उसको ट्रीट करने के लिए, ओके। तो दूसरा जो होता है, दूसरा होता है हमारा बायोप्सी। बायोप्सी मतलब सर्जरी से, बाय सर्जरी। और तीसरा होता है हमारा रेडियोथेरेपी। रेडियो एक्टिव वे सब्सटेंसेस का जब यूज़ किया जाता है तब रेडियोथेरेपी होता है। ज़्यादातर जो है गामा रेज यूज़ की जाती हैं, ओके। और जनरली कैंसर को क्योर करने के लिए कोबाल्ट सिक्सटी का यूज़ किया जाता है। कोबाल्ट सिक्सटी एक आइसोटोप है, कोबाल्ट सिक्सटी सिक्सटी। तो अब है हमारा ब्लड कैंसर। ब्लड कैंसर क्या होता है? जब हमारी ब्लड में जो है ना, ब्लड में number of W B Cs increase कर जाए, number of W B C बढ़ जाए, तब हमें ब्लड कैंसर होता है। और इसी को ल्यूकेमिया भी कहते हैं, इसी बीमारी को ल्यूकेमिया भी कहते हैं, ठीक है। और इसको क्योर करने के लिए फॉस्फोरस ट्वेंटी थ्री का यूज़ किया जाता है। और बॉडी में ट्यूमर का पता लगाने के लिए आर्सेनिक सेवेंटी फोर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। और study of cancer oncology, oncology होती है, स्टडी ऑफ कैंसर ऑन्कोलॉजी।
पता लगाने के लिए, ट्यूमर का पता लगाने के लिए आर्सेनिक 74, ब्लड कैंसर के क्योर के लिए फॉस्फोरस 23 और कैंसर के क्योर के लिए कोबाल्ट 60। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लो, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दूसरे आ जाते हैं हमारे Non communicable diseases, genetic diseases. अब जेनेटिक डिजीज़ हमारे पास दो हैं। पहला है कलर ब्लाइंडनेस, कलर नहीं पहचान सकता कोई इंसान जब उसके कोन सेल्स जो होते हैं आइज़ में, आइज़ में दो सेल्स होते हैं ना, कोन सेल्स और रॉड सेल्स। रॉड सेल्स जो होते हैं रिस्पॉन्सिबल टू डार्क लाइट और कोन सेल्स जो होते हैं रिस्पॉन्सिबल टू कलर्स। तो जब वो सेल्स कम हो जाए तो इंसान जो है कौन मतलब कि कलर ब्लाइंडनेस हो जाती है उसको, कलर्स नहीं पहचान सकता और ज़्यादातर रेड और ग्रीन कलर नहीं वो पहचान सकता, ठीक है। और इसकी कैरियर मदर होती है, ये एक जेनेटिक डिजीज़ है ना, मतलब कि जीन से आएगा, जेनेटिक डिजीज़ है, तो इसकी कैरियर मदर होती है, मदर के जीन से जो है कलर ब्लाइंडनेस होती है, ठीक है। अब है दूसरा हीमोफिला, रॉयल डिजीज़ इसको कहा जाता है। इसमें जो है ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है, ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती, इसको रॉयल डिजीज़ भी कहा जाता है। तो आ, अब हमारे जेनेटिक डिजीज़ भी कवर हो गए। अब है हमारा degenerative diseases. Degenerative diseases, degenerative diseases होते कौन से, कैसे हैं, पहले ये बता दें। जब किसी भी हार्मोन की कमी हो जाए या फिर किसी ग्लैंड में कोई ना कोई खराबी आ जाए, उसके कारण जो है हमें डीजनरेटिव डिजीज़ होते हैं, ठीक है। जब किसी हार्मोन की कमी हो जाए या फिर किसी ग्लैंड में कोई खराबी आ जाए तो डीजनरेटिव डिजीज़ होते हैं। पहला डीजनरेटिव डिजीज़ है हमारा डायबिटीज़। डायबिटीज़ डीजनरेटिव डिजीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो डायबिटीज़ दो तरह के होते हैं, डायबिटीज़ इंसिपिडस और डायबिटीज़ मेलिटस। जो हमारा डायबिटीज़ इंसिपिडस होता है उसमें एडीएच हार्मोन की कमी हो जाती है, एडीएच हार्मोन की कमी हो जाती है। और जो डायबिटीज़ मेलिटस होता है उसमें इंसुलिन हार्मोन की कमी हो जाती है, ठीक है। तो अब है हमारा ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस क्या होता है? ऑस्टियोपोरोसिस जब मेल में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम हो जाए तब होता है, और फीमेल में जब एस्ट्रोजन हार्मोन कम हो जाए तब होता है। और इसमें बेसिकली होता है क्या, जो हमारी हड्डियाँ होती हैं ना वो सॉफ्ट हो जाती हैं, ठीक है। और इसी को साइलेंट किलर भी होता है क्योंकि इसका पता लगाना बहुत मुश्किल होता है, इसका पता नहीं चलता, ये अंदर अंदर से हमें मार लेता है, तभी तो इसको साइलेंट किलर का कहते हैं, ठीक है।
और इसको पता लगाने के लिए बी एम डी टेस्ट होता है। और वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे जो होता है वो ट्वेंटी अक्टूबर को मनाया जाता है। तो आज हमारा बस इतना ही। Non communicable disease आज मैंने सारी कवर करवा दी हैं। तो अगले लेक्चर में पार्ट टू में हम जो है Communicable Diseases कवर करेंगे। तो I hope कि आपको मेरा आज का लेक्चर पसंद आया होगा, और अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। And thanks for watching. और आ, हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी ज्वाइन करिएगा, उसका लिंक जो है हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। And thanks for watching.